आइए दोस्तों, हम लोकसभा से संबंधित पार्ट थर्ड में आपका स्वागत करते हैं। आइए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का चर्चा करते हैं। देखिए फिफ्टी सेवन नंबर, लोकसभा को उसके कार्यकाल की समाप्ति के पूर्व भी भंग किया जा सकता हाँ भंग कर सकते हैं। तो किसके राष्ट्रपति द्वारा लोकसभा अध्यक्ष की सलाह पर नहीं, राष्ट्रपति द्वारा मंत्रिपरिषद की सलाह पर। फिफ्टी सेवन नंबर क्वेश्चन। आइए हम क्वेश्चन नंबर फिफ्टी एट पर चलते हैं। लोकसभा सदस्य बनने के लिए योग्यता कितनी नहीं है दोस्तों? पहले हम जान लें कि योग्यता क्या है। योग्यता देखिए लिए भारत का नागरिक होना चाहिए, पागल या दिवालिया नहीं होना चाहिए, सरकार के लाभ के पद पर नहीं होना चाहिए और उसका उम्र है तो उम्र 25 वर्ष होना चाहिए। देखिए लोकसभा सदस्य बनने के लिए उम्र 25 वर्ष और राज्यसभा सदस्य बनने के लिए उम्र 30 वर्ष होना चाहिए। इसलिए राज्यसभा को बुजुर्गों का सदस्य कहते हैं, लोकसभा को युवकों का सदस्य। तो इसका ऑप्शन हमारा चला जाएगा बी नंबर, तीस वर्ष से कम नहीं होना चाहिए, ये योग्यता नहीं है। Question number fifty nine, Lok Sabha सदस्य के निर्योग्यता से संबंधित, यानी क्या उसका निर्योग्यता से संबंधित निर्णय कौन लेता है? तो उसका निर्णय लोकसभा अध्यक्ष लेता है, राष्ट्रपति भी नहीं लेते हैं दोस्तों। राष्ट्रपति लोकसभा सदस्यों को बर्खास्त कर सकता है चुनाव आयोग से सलाह पर। तो देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, निम्नलिखित में से किसे लोकसभा का अभिरक्षक कहा गया? देखिए अभिरक्षक मतलब हुआ कि जो उसका रक्षा करता है, यानी सबसे सर्वे सर्वा पावर में होगा, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा लोकसभा अध्यक्ष। इसलिए कि लोकसभा लोकसभा का सबसे बड़ा अधिकारी होता है। विदेश जाने वाले प्रतिनिधि का भी चयन यही करते हैं। धन विधेयक कोई है या नहीं, ये लोकसभा अध्यक्ष ही करते हैं। संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता बुलाते हैं राष्ट्रपति, लेकिन अध्यक्षता लोकसभा अध्यक्ष ही करते हैं। इसलिए हम लोकसभा का अभिरक्षक लोकसभा अध्यक्ष को कहते हैं। आइए हम क्वेश्चन नंबर इकसठ पर चलते हैं। लोकसभा के अध्यक्ष को कौन चुनता है? तो देखिए लोकसभा के अध्यक्ष को चुनेगा लोकसभा के सदस्य ही। अब है कि लोकसभा के कहीं कहीं पूछ देता लोकसभा के अध्यक्ष को शपथ कौन दिलाता? तो देखिए लोकसभा के अध्यक्ष जो है उनका शपथ एक समान लोक समान संसद के रूप में होता है और उन्हें कह सकते हैं कि प्रोटेम स्पीकर उन्हें सदस्यता दिलाता है। अब प्रोटेम स्पीकर क्या होता है दोस्तों, जब कोई नई लोकसभा निर्वाचित होती है तो सबसे पहले जो उसमें बुजुर्ग रहते हैं या जो एक्सपीरियंस रहते हैं उन्हें प्रोटेम स्पीकर बना दिया जाता है और वो सभी सदस्य को शपथ दिलाते हैं। तो देखिए अगर बोल दे कि सबसे अभी जो सत्रहवीं लोकसभा चल रहा था उसका प्रोटेम स्पीकर कौन था, तो उसका प्रोटेम स्पीकर था दोस्तों, तो प्रोटेम सत्रहवीं लोकसभा के प्रोटेम स्पीकर वीरेंद्र कुमार थे। आ, बोल देगा सोलहवीं के कौन थे, तो सोलहवीं के थे कमलनाथ वर्मा, और सोलहवीं के बोल देगा कि अध्यक्ष कौन थे, तो सुमित्रा महाजन हो गया दोस्तों। आइए हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
अस्थायी लोकसभा अध्यक्ष प्रोटेम स्पीकर कौन नियुक्त करता है? तो देखिए उसकी नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं। बासठ का हो गया ए नंबर ऑप्शन। चल ये तिरसठ नंबर क्वेश्चन, लोकसभा की बैठक किस प्रकार समाप्त की जाती है? तो लोकसभा की बैठक देखिए विघटन द्वारा, सत्रावसान द्वारा, स्थगन द्वारा, इनमें से सभी। तो देखिए यूपीपीएसएस में पूछा गया और इनमें से सभी हो जाएगा। सत्रावसान उसको समाप्त करने की एक प्रक्रिया ही है। विघटन भी लोकसभा की बैठक को समाप्त करने की एक प्रक्रिया है कि उसे विघटन कर दिया जाता है, स्थगन कुछ समय के लिए स्थगित कर दिया जाता है। आइए चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। सिक्सटी फोर, लोकसभा का विघटन कौन कर सकता है? तो देखिए लोकसभा का विघटन दोस्तों राष्ट्रपति कर सकता है। अध्यक्षता तो करते हैं पर लोकसभा अध्यक्ष, लेकिन विघटन की बात जब आएगी दोस्तों तो उसका आंसर हमारा राष्ट्रपति हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव, सामान्यतः पाँच वर्ष की समाप्ति के पहले लोकसभा को निम्नलिखित में से किस विधि द्वारा विघटित किया जा सकता है? तो देखिए पाँच वर्ष अगर नहीं है पूरा हुआ है कार्यकाल, और फिर भी हम लोकसभा की कार्य लोकसभा को भंग करना चाहते हैं तो प्रधानमंत्री की संस्तुति पर राष्ट्रपति को ही पावर है। लोकसभा का सबसे बड़ा अधिकारी लोकसभा अध्यक्ष होता है, लेकिन राष्ट्रपति को ही ये क्षमता है कि लोकसभा को हम विघटन कर सकते हैं, वो भी प्रधानमंत्री के सलाह पर। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स, लोकसभा की समान अवधि बढ़ाई जा सकती है। तो देखिए लोकसभा की समान अवधि किसके, भारत के राष्ट्रपति के आदेश से, यही हमारा आंसर सही हो जाएगा। Sixty six. Sixty seven number, Rajya Sabha और लोकसभा की समान शक्तियाँ किस क्षेत्र में? देखिए हम जानते हैं कि बहुत मायने में लोकसभा को बहुत अधिकार दिया गया, लेकिन कुछ ऐसी भी चीज़ें जहाँ राज्यसभा को विशेष अधिकार है, कहीं है कि लोकसभा और राज्यसभा के बराबर अधिकार है। जनरली लोकसभा का ज़्यादा पावर रहता है, लेकिन कुछ कुछ ऐसे हैं जहाँ से क्वेश्चन आते हैं, हम डिस्कस करते हैं। देखिए इसका आंसर हो जाएगा संविधान संशोधन करने के विषय में। संविधान संशोधन करने के विषय में राज्यसभा और लोकसभा की समान शक्तियाँ। अब आता है कि संविधान संशोधन किस अनुच्छेद के तहत होता है, तो इसका अनुच्छेद हो जाएगा तीन सौ अड़सठ। आइए हम ऑप्शन नंबर एक चर्चा करते हैं, नई अखिल भारतीय सेवाएं गठित करने के विषय में, जैसे यूपीएससी हो गया या कोई ऐसी बीपीएससी हो गया, कोई ऐसी नई अखिल भारतीय सेवाएं अखिल करके, बीपीएससी तो हो गया स्टेट लेवल पर, जैसे यूपीएससी हो गया, फॉरेस्ट वाला हो गया, ये सब, तो इसका राज्यसभा करता और अनुच्छेद 312 के तहत करता है। संविधान संशोधन अनुच्छेद तीन सौ सड़सठ के अड़सठ के तहत होता है। और ये देखिए ऑप्शन डी, सरकार हटाने के विषय में, सरकार हटाने के लिए तो अगर बहुमत खो देता है तो सरकार ऑटोमेटिक गिर जाएगा। सिक्सटी सेवन का डी है जो कटौती प्रस्ताव, कटौती प्रस्ताव देखिए जनरली लोकसभा में पास किया जाता है जब कोई भी बजट में हमें रुपया काटना होता है, कुछ कम करना, मान लीजिए हमारा वित्तीय स्थिति सही नहीं है, हम बजट पहले ही पास कर चुके, तो उसमें उसके लिए जो प्रस्ताव लाया जाता है कटौती प्रस्ताव करते हैं।
Question number sixty eight, Lok Sabha का नेता कौन होता है? तो देखिए लोकसभा का नेता जनरली प्रधानमंत्री होता है और बोल देगा लोकसभा का विपक्ष का नेता। इससे पहले गुलाम नबी आज़ाद थे, वो रिटायर हो गए। आपने देखा था मोदी जी का भाषण कितना नम आंखों से उसे विदाई दे रहे थे। अब पूछिएगा वर्तमान में लोकसभा का विपक्ष का नेता कौन था, तो मेरे हिसाब से मल्लिकार्जुन खड़गे है दोस्तों, आप देख लीजिएगा, अगर हम गलत हैं तो हमें बताइएगा। देखिए सिक्सटी नाइन नंबर, लोकसभा या विधानसभा के निर्वाचन में एक उम्मीदवार अपनी राशि को खो देगा, उसे कुल वैध मत होगा। बोलता है कि निर्वाचन के लिए राशि को खो देगा, जिसे हम बोल ज, अपनी जमानत राशि को, इसे ही बोलचाल में बोलते हैं दोस्तों जमानत जब्त हो जाना। जिससे कोई मान लीजिए उम्मीदवार अपना नॉमिनेशन कराने जाता तो उसे फी के रूप में कुछ रुपया बैंक में, आरबीआई के या जो गवर्नमेंट बैंक होते हैं, ऑथराइज बैंक, उनमें जमा करना होता है। जो रुपया वो जमा करते हैं दोस्तों, तो चुनाव के बाद अगर उन्हें एक बटे छः से कम मत प्राप्त होता तो वो रुपया उन्हें वापस नहीं मिलता। अगर एक बटे छः से ज़्यादा हो वोट आ गया तो उन्हें रुपया मिल जाता। हालांकि जनरली लोग लेते नहीं हैं और कम हुआ तो मिलते नहीं, इसे ही आप बोलचाल की भाषा में जमानत जब्त हो कहना बोलते हैं। कोई वित्तीय बिल प्रस्तावित हो सकता है। देखिए वित्तीय बिल प्रस्तावित केवल लोकसभा में होता है और कोई भी बिल वित्तीय बिल है या नहीं इसकी अनुशंसा लोकसभा अध्यक्ष करते हैं। तो I hope आपको अच्छा लगा होगा दोस्तों। अगर अच्छा लगे तो शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।